नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग सभी? सभी का स्वागत है। देखिए प्यारे बच्चों, जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी रिसेंटली यूपी में एक एग्जाम हुआ है U P triple S C P E T का, और देखिए आप लोगों ने एग्जाम दिए भी हैं। तो आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी का जो पीईटी का एग्जाम है उसमें जो दो एग्जाम हुए हैं, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू, उनकी जो कट ऑफ है वो अलग अलग जाएगी या फिर कंबाइंड जाएगी, नॉर्मलाइजेशन होगा तो कितना होगा, जनरल की कितनी कट ऑफ जाने वाली है या फिर एस सी की, ओ बी सी की या फिर एस टी वालों की कितनी कट ऑफ जाने वाली है, उसके ऊपर थोड़ा सा हम लोग चर्चा करेंगे। मेरे अकॉर्डिंग यानी कि मेरे अनुमान के अकॉर्डिंग जो कट ऑफ है वो कितनी जानी चाहिए। पहले तो हम लोग चर्चा कर लेते हैं मेरे बच्चे कि जो एग्जाम हुआ है वो दो शिफ्ट में हुआ है। शिफ्ट फर्स्ट, दो शिफ्ट में मेरे बच्चे एग्जाम हुआ है, ओके, शिफ्ट फर्स्ट और शिफ्ट सेकंड। और बच्चों मैंने दोनों ही एग्जाम पेपर को बहुत ही डीपली एनालाइज करा है, अच्छे से पढ़ा है, और मैं एक निष्कर्ष पर पहुंचा हूं कि जो शिफ्ट वन का पेपर था, जो शिफ्ट वन का पेपर था मेरे बच्चे, वो शिफ्ट टू से थोड़ा सा कहीं ना कहीं थोड़ा सा टफ था। ठीक है भाई, तो ये वाला जो पेपर है थोड़ा सा कहीं ना कहीं इस वाले पेपर से टफ था। हालांकि पेपर दोनों ही ठीक ठाक अच्छे स्तर के थे। जैसे कि यूपी ट्रिपल एस सी ने पहली बार एग्जाम कंडक्ट कराया है पीईटी का, तो सभी विद्यार्थी इस बात को सोचकर बैठे हुए थे कि भाई जो एग्जाम आने वाला है वो थोड़ा कम स्तर का होगा, यानी कि ज्यादा लेवल नहीं होगा। लेकिन पेपर जो आया है वो अच्छे खासे स्तर का है, मतलब ऐसा आप लोग ज्यादा इजी भी नहीं बोल सकते और ज्यादा टफ भी नहीं बोल सकते। तो कट ऑफ मेरे बच्चे कोई ज्यादा जाने वाली नहीं है। मैंने भी यूट्यूब पर देखा है, कुछ लोग कह रहे हैं कि भैया कट ऑफ इतनी हाई जाएगी, वो जाएगा, ये जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। पेपर मैंने भी पढ़ा है, देखा है मैंने पेपर को अच्छे से, कट ऑफ ज्यादा जाने वाली नहीं है मेरे बच्चे, बहुत ही सीमित। और क्योंकि मेरे बच्चे आप सबको पता है कि इस वाले एग्जाम को देकर आपका सिलेक्शन तो होने वाला नहीं है, ये सिर्फ आपका प्राइमरी एलिजिबिलिटी टेस्ट है। इसमें बस आपको ये देख आपको ये देखा जाएगा कि भाई आप आगे जो होने वाला मेंस पेपर है, चाहे वो लेखपाल का हो या कोई भी हो यूपी का, उसके लिए आप लोग एलिजिबल हैं या नहीं। सिर्फ आपको इस एग्जाम के थ्रू ये चेक किया जाएगा मेरे बच्चे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं मेरे बच्चे, पेपर दोनों ही अच्छे से मैंने पढ़े हैं, तो क्योंकि मेरे बच्चे नेगेटिव मार्किंग भी है तो ज्यादा स्कोर विद्यार्थियों का नहीं रहा है। विद्यार्थी वही पचास पचपन साठ के आसपास ही रहने वाले हैं, ज्यादा स्कोर मेरे बच्चे उनका होगा नहीं, क्योंकि मेरे बच्चे पेपर कोई ज्यादा हलवा था नहीं। ठीक है भाई, हाँ ये बात जरूरी है कि ये बात जरूर है कि भाई कुछ विद्यार्थियों का स्कोर बहुत अच्छा रहा है, कुछ विद्यार्थियों का कुछ स्कोर कम रहा है। मैं आपको बता देना चाहता हूं मेरे बच्चे, इस एग्जाम के अंदर पैंसठ का स्कोर करने वाले विद्यार्थी जो हैं, पैंसठ का स्कोर करने वाले विद्यार्थी मेरे बच्चे बहुत कम है, यानी कि पैंसठ से जिनके सेवेंटी के सेवेंटी स्कोर है, यानी कि पैंसठ से लेकर सेवेंटी तक का स्कोर जो है, जिस विद्यार्थी का स्कोर पैंसठ से सेवेंटी तक है वो विद्यार्थी कम है, कम है बहुत, है ना। तो क्योंकि मैंने बच्चों काफी विद्यार्थियों से पूछा भी है, मैं ऑफलाइन भी पढ़ाता हूँ, ऑनलाइन भी पढ़ाता हूँ, मेरे बच्चे मैंने सभी विद्यार्थियों से पूछा है कि भाई स्कोर कितना जा रहा है आप लोगों का, तो कोई विद्यार्थी साठ से कम बता रहा है, कोई विद्यार्थी साठ से ऊपर बता रहा है, इतना ही स्कोर जा रहा है ज्यादातर, मतलब इससे ऊपर नहीं जा रहा। कुछ विद्यार्थियों को पचहत्तर प्लस भी गए हैं भाई, है ना, पचहत्तर तक भी जा रहे हैं विद्यार्थियों के स्कोर, लेकिन वो इक्का दुक्का ही है। लगभग बीस लाख विद्यार्थियों ने एग्जाम दिया है, तो मैं ये मान के चल रहा हूं कि भाई हाँ सत्तर के आसपास या सत्तर से ज्यादा स्कोर, सत्तर के आसपास जो स्कोर है वो दस या बारह हजार विद्यार्थियों का, इससे ज्यादा का नहीं होगा मेरे बच्चे। तो देखिए इसी को आधार बनाते हुए हम लोग यहाँ पर एक जो कट ऑफ है उसका एक अनुमान लगा सकते हैं कि भाई कट ऑफ कितनी जा सकती है मेरे बच्चे। पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर बच्चों हम लोग नॉर्मलाइजेशन की बात करें कि शिफ्ट वन और शिफ्ट टू का अगर दोनों का नॉर्मलाइजेशन करें तो जो बोर्ड है उसको ज्यादा दिक्कत होने वाली नहीं है, क्योंकि सिर्फ दो ही शिफ्ट में एग्जाम हुआ है, तो वो बहुत आसानी से जो है नॉर्मलाइजेशन कर लेगा। अब उसमें होगा क्या देखिए, क्योंकि मैं मेरे अकॉर्डिंग ये वाला जो शिफ्ट है थोड़ा सा ईजी था कंपैरिजन टू फर्स्ट शिफ्ट के, तो दो तरीके से यहां पर नॉर्मलाइजेशन हो सकता है मेरे बच्चे। कैसे? या तो जो शिफ्ट वन के स्टूडेंट्स हैं उनको चार से पांच मार्क्स का फायदा होगा, या तो शिफ्ट वन के जो विद्यार्थी हैं उनको चार से पांच मार्क्स का क्या होगा मेरे बच्चे, फायदा होगा, उनको उनके मार्क्स बढ़ेंगे। या फिर या नॉर्मलाइजेशन ऐसे हो सकता है कि जो शिफ्ट टू है उनमें उनमें मेरे बच्चे विद्यार्थियों के दो से तीन मार्क्स को बच्चों क्या कर लिया जाए, काट लिया जाए। जो शिफ्ट टू है उसमें विद्यार्थियों के अंक जो हैं दो से तीन या तो क्या कर सकते हैं मेरे बच्चे, काट सकते हैं। ये दो तरीके हैं नॉर्मलाइजेशन करने के, या तो शिफ्ट वन के जो विद्यार्थी है उनके मार्क्स चार से पांच बढ़ेंगे, या फिर मेरे बच्चे शिफ्ट टू के विद्यार्थियों के मार्क्स दो से तीन क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। ज्यादातर पॉसिबिलिटी बच्चों इसकी है, इसकी पॉसिबिलिटी ज्यादा है इस तरीके से नॉर्मलाइजेशन करने की। ठीक है भाई, अब आते हैं कट ऑफ की तरफ। तो देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं मेरे अनुमान के अकॉर्डिंग, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, मेरा अनुमान जो कहता है, क्योंकि बच्चों मैंने जो विद्यार्थियों से पूछा है उसके आधार पर मैं आपको एक कट ऑफ निर्धारित कर रहा हूं। जो विद्यार्थी इस रेंज में आएंगे वो अपने आप को सुरक्षित मान सकते हैं। देखिए जनरल की अगर मैं बात करूं, सामान्य की, तो मेरे बच्चे सामान्य का जो स्कोर है वो मेरे अकॉर्डिंग होना, मतलब उसकी कट ऑफ होनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग अट्ठावन से चौंसठ, यानी कि जो विद्यार्थी जनरल में है और उसका स्कोर अट्ठावन से चौंसठ के मध्य है तो वो अपने आप को सुरक्षित मान सकता है। और मेरे बच्चे अगर चौंसठ से ज्यादा है, सत्तर है, तो वो तो फिर तो सुरक्षित है ही। अगर बच्चों मैं बात करूं ओ बी सी की, तो ओ बी सी जो है, ओ बी सी कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं उनका स्कोर बच्चों अगर चौवन से अट्ठावन तक है तो वो भी अपने आप को सुरक्षित मान सकते हैं। मेंस की तैयारी में बच्चे कर दीजिएगा स्टार्ट। अगर बच्चों मैं बात कर दूं करूं एस सी कैटेगरी की, तो एस सी कैटेगरी का जो मेरे बच्चे स्कोर यानी कि कट ऑफ जा सकती है वो छियालीस से चौवन तक मेरे बच्चे जा सकती है, है ना। एस सी कैटेगरी में जिन विद्यार्थियों के मार्क्स जो है वो छियालीस से कहां तक मेरे बच्चे चौवन तक आ रहे हैं तो वो अपने आप को सुरक्षित मान सकते हैं और लेखपाल पटवारी की तैयारी मेरे बच्चे कर सकते हैं। और देखिए अगर हम लोग बात करें एस टी की, एस टी कैटेगरी की, तो बच्चों एस टी कैटेगरी की जो कट ऑफ जा सकती है वो बयालीस से, है ना, छियालीस के अराउंड जा सकती है। ये मेरे अकॉर्डिंग बच्चों कट ऑफ है। जिन जिन विद्यार्थियों के जो जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करता है, अगर मेरे बच्चे उनका स्कोर उनका स्कोर बच्चों इन कट ऑफ के मध्य आ रहा है या इनसे ज्यादा है तो बच्चों वो निश्चिंत होकर मेंस की तैयारी कर सकते हैं, जो कि आपका नवंबर में होने वाला है। तो अभी से आप लोग तैयारी कर लीजिएगा। और ये कोई फिक्स कट ऑफ नहीं है, ये मेरा अनुमान है। विद्यार्थियों के से विद्यार्थियों के मार्क्स को मैंने एनालाइज करा है, काफी विद्यार्थियों से पूछा है, सौ डेढ़ सौ विद्यार्थियों से कल मैंने पूछा, उनसे बात करी, तब जाकर मैंने ये निष्कर्ष निकाला है कि कट ऑफ इतनी जाएगी, ज्यादा कट ऑफ जाने वाली नहीं है। तो घबराने की जरूरत नहीं कि सत्तर चली जाएगी कट ऑफ, ऐसा कुछ नहीं है। कट ऑफ इतनी ही रहने वाली है मेरे बच्चे, और हो सकता है कट ऑफ यहां से एक दो मार्क्स जो है वो कम ही हो सकती है, ज्यादा नहीं हो सकती है, क्योंकि ये आपका प्रीलिमिनरी एग्जाम था, प्राइमरी एग्जाम था मेरे बच्चे, तो इसमें ज्यादा कट ऑफ जाने की आप जाने की संभावना नहीं है। तो जो जो विद्यार्थी यहां तक स्कोर कर रहे हैं तो मेरे बच्चे वो सुरक्षित हैं, वो मेंस की तैयारी कर सकते हैं। ठीक है भाई, all the best, take care.